राधे राधे मित्रों आप सभी को पंडितायन्चे विशर्मा की ओर से हार दिका बिनन्दन आज आपको बताऊंगी वास्तु शास्त्र में नौर्थीस दिशा के बैलेंस यानी संतुलन का महत्र अगर आप ट्रेवलिंग सिक्नेस के मरीज हैं यानी कार या बस के सफर करते समय आपको मतली आती है आपका जी में चलाता है तो मुम्किन है कि आपके घर के नौर्थीस्ट में एक और कोई बहुत भारी सामान रखा है इस प्रकार एक और भारी रखा हुआ सामान नौर्थीस्ट के बैलेंस को बिगार देता है और परिणाम सरुप वहां निवास करने वाले लोगों को अकसर चक्कर आने की शिकायत रहती है Medical Science के अनुसार इंसान के brain, inner ear और आँखों के बीच का ताल में बिगड़े तो यात्रा के दौरान जी घवराने लगता है Science और शास्त्र में balance रखते हुए पंडिताइन हमेशा करती है आपके पते की बात इसलिए जितना जल्दी हो सके उस भारे सामान को व्यवस्तित ठिकाने यानी दक्षिर या पश्चिम में पहुँचाएं और अपने घर के नौर्थीस्ट में एक काश के बरतन में आवले का नमकीन अचार बना कर रखें और यात्रा से पहले और यात्रा के दौरान थोड़ा थोड़ा करके आवले का अचार खाएं यात्रा आरम करने से पहले कुछ देर गाड़ी की खिर्कियां खोल दें और ताजी हवा अंदर आने दें यात्रा के दौरान सिर्फ सामने वाले रास्ते पर ही ध्यान दें पार्क करते समय ध्यान दें कि आपका चेहरा दक्षिड में न हो यानि कार को इस्ट वेस्ट या नॉर्थ फेसिंग ही पार्क करें शास्त्रों के अनुसार जो वाहन कई दिनों तक बंद पड़े रहते हैं उनमें नकारात्मक उर्जा इकटी हो जाती है कुछ ऐसा ही मानना वेज्ञानिकों का भी है दरसल बंद कारी के अंदर विशेश प्रकार की हानिकारक गैस उत्पन होती है जो उसमें पड़ी पानी की बॉटल तक को नुकसान पहुँचाती है इसलिए शोद करता सला देते हैं कि आपको बंद कार में छूटी हुई पानी की बॉटल से पानी नहीं पीना चाहिए इसलिए कुछ श्यात्रियों को कांच बंद करने के रिप जाए कांच खोल कर गाड़ी में बैठना सुहाता है एक छोटे मलमल के कपड़े में 20 क्राम कपूर और 20 क्राम चंदन पाउडर बान कर पोटली बनाएं और इस पोटली को कार के अंदर रखें एक एक महीने के अंतर पर इस पोटली को बदलते रहें खुश रहें स्वस्त रहें कुछ नई टिप्स के साथ कल फिर मुलाकात होगी तब तक आज के आनंद की जाए